दोस्तो नमस्कार मेरा नाम सेकर और स्वागत आप सभी का हमारे ट्यूब चैनल सिखरी स्टेडी पॉइंट पर दोस्तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं 75 महत्पून परसनु पर दोस्तो ये परसने सभी के सभी एक्जाम में पूछे जा चुके हैं तो आप वीडियो को अंतक जरूर देखेगा और इसकी पीडियाप दोस्तो आपको हमारे टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगी तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं दोस्तो इसमें हम देखने वाले हैं हिंदी के महत्पून परसनु को दोस्तो हिंदी कम मेहनत में यहां अच्छे नंबर आते हैं अगर आपने अभी तक दोस्तो जो भी सब कुछ पढ़ा हुआ है तो प्रेक्टिस के लिए दोस्तो काफी अच्छा है और हिंदी में दोस्तो स्वर कौन सा नहीं है बाकि यहाँ पर देखते हैं यहां पर दिख रहा है आप तो अगला प्रसंग है यहाँ पर हमारा निमिलिकित मैसे कौन सा मूल दीरग स्वर नहीं है मूल दीरगसवर नहीं है दोस्तो अच्छा प्रस्न है तो यहाँ पर दोस्तो मूल दीरगसवर नहीं है बागी यहाँ पर यह option दे रखें तो इसका सेवत्र हो जाए दोस्तो ओ ओ क्यों नहीं है ओ दोस्तो सेवत्र है तो दीर्ग स्वर दोस्तों कौन-कौन से होता है इन्हें सब जानते हैं हापर ये वीडियो में दोस्तों आया हुआ एक्जाम में तो यहां भी आ सकता है बांगे दोस्तों स्वरू की संक्या कितनी होती है यह वर्ण माला में तो यह आप भली बाती जानते कितने होती 11 यह भी आता है एक्जाम में 11 तेरा अलग-अलग ओप्सन वहाँ पर रहते हैं और स्वतंद रूप से उच्छरित वर्ण स्वर कहलाते हैं यह भी आ सकता है हसु स्वर दोस्तों कौन-कौन से हैं इनने जरूर से याद रखेगा ओ, ई, उ, और री तो उस्तों जादा आपको पीडियाप मिल जाएगी आप इसे पढ़ लीजेगा क्योंकि फिर वीडियो और भी लंबी हो जाती है बांकि दीर के सवर कौन-कौन से हैं आ, ई, उ, यह सब दोस्तों दीर के सवर हैं यह यहाँ पर दिये अगला प्रसन है दीर के सवर है, अब आप समझी के होंगे दीर के सवर कौन होगा इसमें से, तो उप्सन मर बी होगा है, यह जो बड़ी है यह हो जाएगा, उ भी हो जाएगा, यह सब हमारे दीर के सवर है, अगला प्रसन है दीर के सवर कौन सा है, तो दीर के सवर दोस्तो तो स्युक्ति स्वर A, I, O, O यह हमारे चारू जो है स्युक्ति स्वर है तो option बर D हो जाएगा इसका बिल्कुल स्युक्ति स्वर आप कैसे बनते हैं यहाँ पर दुस्तों यह दिया हुआ है जैसे A है यह O धन E के मेल से बनेगा I है तो O धन A के मेल से O है तो O धन U के मेल से तो इन्हें भी जरूर से आपको याद रखना है क्योंकि यह भी किसके मेल से बनता है एक्जाम में आ जाएगा तो बांकि आप PDF में देख लिजेगा बढ़ते हैं अगले परसन की त्रव अगला परसन है मात्रा के आधार पर स्वर कितने होते हैं तो दोस्तों कितने होते हैं तो अगला परसन यापर हमारा वर्ण तालिका के अनुसवार हसु दीर्ग और पुलूत क्या है तो इसका सेवत्रू जाएगा तीनु अब आपको कौन-कौन से होते हैं ये भी बिल्कुल रढ़िया होगा अगला प्रस्न है जीवा के आधार पर स्वर कितने परकार के होते हैं तो अच्छा प्रस्न है यहां अगर यहां से प्रस्न बनता है एकजाम में तो बहुत से अभ्य ती गलत करेंगे तो जीवा के आधार पर स्वर कितने होते हैं तो तीन होते हैं Kone-Kone से अग्रस्वर, 25 और मद्द्डी अब दोस्तों बहुत से जो घर्याम दिगे उन मैंसे तो कौन-कौन से अग्रस्वर होते, मद्द्डी स्वर होते हैं अगर यहां मद्धिसवर याद रख लिया तो पश्चिश्वर फिर जो बचे तो असारे पक्सवर होगे तो इन्हाँ आप जरूर से देख लिजएगा तो यह आपको जरूर से याद रखना है अगला प्रस्ण है यहाँ पर हमारा अर्ध विवरत स्वर है यह अच्छा प्रस्ण है तो अगला प्रस्ट ने यहाद रखेगा जिनकी धवनी केवल मुक से निकलती है वे हैं तो वे हैं दोस्तो मुख से निकलती है उन्हें केते हैं निन्नु नासिक्षुर तो अप्सन नमर डी दोस्तो वीडियो को अंतक जरूर देखेगा और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक आपको जरूर से करना है काफी जादा महतुन परसन है UPSI ज कारक नहीं पुलिंग सब्द इनसे बनाए जा सकते हैं उस तो कौन सा भाव आचक संग्या तो अप्सन नमर ए होगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर अगला प्रसन है यहां पर इसको भरना है उसका सारा सौंदर है उसकी किसम है पालू में होनी सकता मुख मंडल नहीं आखु प्रसने यहां पर हमारा सभी सब्द भाव आचक संग्या पहचानना है गराम पंचाय दधी का आरी में प्रसन पूछा गया था सभी भाव आचक होने चीए अमीर गरीब तो इनकी तो जाती होगी समू यह भी नहीं होगा यह तो समू आचक होगया पुस्तक यह गंगा यह बेक्ति आचक यह भी नहीं होगा तो रसिला कड़ोहाट बुडापा उन्नती तो अप्शन मर्शी होगा दूस्तो इसका बिलकुल सेवतर तो काफी जादा म मिठाश ओगा अगला बर सिन्हा भाव तक शंक्या कौन सी है नजरू यह बहुया बरसे यह बहाव सica संग्या तो बहांकी बहारे बहावा से संग्या यह यह पर दियो श्रक łा यह बहाई बर lt का यह नहीं बहारत है तो यह सब कोण से बहारत पाकिस्तान अगला फार यहती еждności Цurieom थो भुड़ापा एक परकार कर मेंजुंद के बाइट दूझथ म सबार सब्सकोष सब्सक्राइब अगला प्रशन है यहापर हमारा वैधव एक भाववाचक संग्या है जो की बिशेशन से बना है कौन सा तो यह बना दुस्तु बिध्वा से तो ऑप्शन मेर सी होगा इसका बिल्कुल से उत्तर एक्जाम में प्रशन पूचा जा चुका है अगला सूर की भाववाचक संग्य क्या है तो सूर वीड़ता सूर पान कुछ नहीं यह हो जाएगा सौरी ना कि सौरी ता तो ऑप्शन मेर ए होगा इसका बिल्कुल सटी कुत्तर अगला प्रशन है बांके दोस्तों यह पीड़ेप में आप देख लिजेगा बेक्ती वाचक संग्या में सबी आप उधारन के स आशाने से समझ सकते हैं तो बांकी बढ़ते हैं जैसे पूलिस क्या है किस तरह की संग्या है तो समू वाचक है तेल कैसा है तो दरब्वी वाचक है ओक्सिजन कैसी संग्या है तो दरब्वी वाचक है देश कैसा है तो देश की जाती वाचक है सारी देश आगे अगला प्र से संग्या की ब्याप्ती मर्यादित होती है उसे कहते हैं विसेशन यानि कि संग्या या सुरू नाम की विसेशता बताने वाले उन्हें क्या कहते हैं विसेशन अगला प्रस्ण है निमलिकित सब्दू मैंसे बिसेशन सब्द है बिसेशन इन मैंसे कौन सा होगा तो तो यह हो जाएगा पांच हुआ तो option मर ए होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर तो बढ़ते हैं अगले प्रस्ण की तरफ अगला है गलत प्रस्ण पर्युक्त हुआ है गलत कविता परिसर में यूजती है सही है परबुद्ध जनू से हमारी अपेच्चा ये भी सही है वह अच्छा आदमी था लेकिन काम ना आया ये भी ठीक है यही सरकारी महिलाओं का अस्पताल है ये कुछ साइन लग रहा यही सरकारी महिलाओं का अस्पताल है ये है सरकारी ये अस्पताल महिलाओं का तो ये होगा गलत ये महिलाओं का सरकारी अस्पताल होना चीथा यहां पर कि सरकारी महिलाओं नी ये महिलाओं का सरकारी अस्पताल है ये होना चीथा तो यह हो जाएगा हमारा option number C अगला प्रस्ण है तुम बहुत अच्छे बच्चे हो इस वाकि में कौन सा पदबंद विसेशन है तो यह पूछा गया है तो यहां से अक्सर प्रस्ण बनते हैं तुम बहुत अच्छे बच्चे हो तो इन में हो जाएगा उस तो बहुत अच्छे तो option number B होगा इसका बिल्कुल सैवतर बांकि संग्या या सुरू नाम की विसेशता बताने वाले वो कहलाते हैं मारे विसेशन तो विसेशन पदबंद यह हो जाएगा मारा बहुत अच्छे अगला प्रस्ति यहाँ पर हमारा विसेशन पदबंद क्या है तो इसमें से पूछा गया है विसेशन पदबंद क्या है रोज कसरत करने वाले लोग स्वस्त रहते हैं लोग स्वस्त नहीं हो जाएगा रोज कसरत करने वाले रोज कसरत करने वाले शुस्त्र रहते हैं यह हुँञेगा हमारा विशेशन पदबनद क्योंकि विशेशता बता रहे है अगला प्रस्नी धर्म से बनने वाला विशेशन क्या होगा तो अधर्म हो नहीं सकता, धर्मी, धर्म, धीर, कुछ ने यह हो जाएगा धार्मिक, तो बिल्कुल आसान परसन था, अगर आपको नहीं भी आता है, तब भी आप आसाने से इसे ठीक कर सकते हैं, अगला परसने आपर मारा 7 बजे आने वाली गाड़ी आज 1 बजे आएगी, 7 बजे आने वाली गाड़ी आज 1 बजे आएगी, तो देख साथ बज़े आने वाली तो इसका सेवत्र हो जाएगा हमारा साथ बज़े आने वाली तो ऑप्शन वर B अगला प्रस्न है कौन सा सब्द विशेशन है यह हो जाएगा चमकिला चमकिला क्या है हमारा विशेशन सब्द है उसकी विशेशता है कि कैसा है वो चमकिला है अगला प्रस्ण है विशेशन सब्द है उठापा अभी हमने देखा था उठापा क्या है दोस्तो भावाचक संग्या है तो अगला प्रस्न जो इसमें सवित्र हो जाएगा यह ओजा सांत आप्षन मढड़ी बांकी जैसे दोड़ है, क्रोध है, ये सब भावाचक संगया है तो जाएगा हमारा आप्षन मढड़ी सांत अगला प्रस्न आप पर हमारा कौन सा सब्द विशेशन है अगर दोस्तों एक जाम में आता है सासन, अनुसंसा, अनुसासन, अनुसासित, तो बहुत से आभिरती वहां पर गलत करेंगे, तो इसका सेवत्रोजाज जो अनुसासित जो है ये है हमारा विसेशन, तो ये आपको बिल्कुल यादकना है, और भागी जैसे अनुसासित जो है यह हमारा विशेशन है अगला पुशन है जैसा काम वैसा दामने जैसा किस ब्याकरण आत्म कुटिक है यह जो झैसा है यह क्या है उस्तु यह है विशेशन विशेशन है भागी स्वरुनाम होने सकता पहते है आट यह वब व Вы अगला निशा का विशेशन रूप है निशित नैस निशाचर या निशांत तो हो जबाएंगा हमारा ओप्सन नमर डी नैस तो अब दोस्तों यहां से किरिया से प्रस्न आ गए हैं वाकी वीडियो कौन तक जरोड देखेगा और अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो एक ला दोड़ना अकर्मक किरिया है, तो इसकी पिरणार्थक किरिया क्या होगी? तो यह जाएगी दोड़वाना, option number A. दोड़ना किस तरगी किरिया है? यह भी एकजाम बनता है, तो अकर्मक किरिया है, तो परसने से ही यहाँ पर दिया हुए, दोड़ना एक अकर्मक किरिया है, तो एदी ओढ़ना अकर्मक किरिया है तो इसकी पर्थम पिरियार्थक किरिया क्या होगी ओढ़ना तो यो जाएगा उड़ाना ओप्शन नमर बी होगा इसका बिल्कुल सेवतर अगला प्रस्ने अकर्मक किरिया है ओढ़ना और पर्थम पिरियार्थक होजाएगा उड़ाना इध अगला बरशन है निमन में से प्रिणार्थक किरिया है तो यह जाएगा गिराना तो आप्सन नमर सी होगा इसका बिल्कुल सहीवतर गिराना जो है यह हमारी कैसी किरिया है तो प्रिणार्थक किरिया है अगला बरशन है राम लक्षमण से पत्र लिखवाता है इस वाकि में कि सा रूप है तो यह जागना मूल किरिया का पर्थम प्रिणार्थक रूप क्या है तो यह जागा इस तो जगाना जगाना हो जाएगा इसका बिल्कुल सेउतर प्रिणार्थक किरिया मां क्या होता तो परिभासा यहाँ पर धी हुए है जब करता किसी कार को स्व्यंग न करके किसी अन्यकार को करने की प्रिणा देता है, तो उसे क्या कहते हैं, प्रिणार्थक किरिया, तो आप आप समझी क्योंगे, मागे उस तो ये सारे उधारण दिये हुएं, तो इना आप देख लिजेगा, अगला ब्रसने आपर हमारा हतियाना, चिकनाना किस परकार की किरिया है, तो ये हो जाएगा हमार नाम धातु किरिया तो option number A होगा इसका बिल्कुल से उत्तर बांकि नाम धातु किरिया किसे गहते हैं ये परिभास अभी एकजाम मा आती है जिसे संग्या सरुनाम तता बिशेशन से मिलकर बनने वाली किरिया नाम धातु किरिया खेलाती है तो इनने जरुड़ से याद रखे जब आपको पीडिया मिल जाएगी थोड़ी देर बाद अगला प्रसन है निमल लिखित वाक कि मैं रेखांकित किये हुए भाग में कौन सा पदबंद है तो रेखांकित क्या किया हुआ है ये सुनी जाती है ये क्या है असहाई की बात आजकल नहीं सुनी जाती है सुनी जा अगला है आसना सिलाई का काम करती है इसमें किरिया पदबंद क्या होगा बताना है सिलाई का काम नहीं ये हुजएगा काम करती है तो ये हुजएगा मरा इसका जो है किरिया पदबंद अगला प्रसन है अब दोस्तों यहां से देखने को मिलेंगे हमारे अव्याई के प्रस तो अब वेके प्रसंद देखने को मिलेंगे आजकल मौसम बदलने लगा है तो इनमें बताना है जो आजकल ये करेखांकित पत का परिचे होगा तो आजकल दोस्तो यह हुझाएगा काल वाचक क्रिया mbिसेशन बदलने लगा है यह हुझाएगा क्रिया इसेशन ये भी एक्जाम में प्रस्न पूछा जा चुका है 2016 में तो अगला प्रस्न है वहां मत जाईए रेखांकित पत का परिचे होगा ये हो जाएगा उस्तो निशेद वाचक अवे तो अप्शन में ये होगा इसका बिल्कुल सहीवतर अगला प्रस्न है आपर हमारा नीमन में अव अवे हो जाएगा उस तो आ ओप्शन नमर्स ये हो जाएगा इसका अवे जैसे हाई वा साबास हां किन्तु परंतु ये सब हमारे अवे हैं बागी अवे की परिभासा विक्जाम में आती है एसे सब्द जिनमें लिंग वच्चन पुरुस कारक आदी के कारण कोई विकार न निमें लिकित मैंसे अवे है तो अवे दोस्तो ये हो जाएगा हमारा तथा ये हो जाएगा अवे पांकि ये सुन्दर नया सब विशेशन अगला प्रसने आपर हमारा हमें परती दिन सूरी नमस्कार करना चीए रेखांकित सब्दों को पहचानिए तो रेखांकित सब्द हमारा कौन सा है तो परती दिन है सरुनाम होनी सकता है सरुनाम क्या होगा यह जो हमें है यह होगा सरुनाम तो परती दिन में उस तो परती उपसर्ग जरूर लगा है लेकिन उपसर्ग नहीं करना है तो यह जागा उस तो अव्वे है हमारा उप्सन नमर B खेर यहाँ पर तो solution पूरा दिया हुआ है लेकिन वहाँ पर आपके सामने चारी उप्सन होंगे अगला प्रस्टन अव्वे है इन में तो अव्वे हुजाएगा उस तो और तो option वर डियो गा इसका बिल्कुल सेवतर बांकि यह और कभी अभी जब भी धीरे धीरे यह सब हमारे कौन से हैं अव्वे हैं अगला है वह हमेशा अपने भाई के गीत गाता रहता है वाकिम अव्वे पध है अव्वे हुजाएगा हमारा हमेशा वह हुजाएगा शरू नाम तो यह तो हमारा हमेशा अगला प्रस्टन अवह काम नहीं करता है वाकिम अव्वे पध है तो यह जगा नहीं अगला प्रस् यह भी आपको कमेंटे बॉक्स में बताना है अगला वर्षन है नीमिलिकित मैंसे अव्वय सब्द है तो अव्वय हो जागा उस्तों यहाँ पर मारा और तो अभी आप समझी गया होंगे वांकि इन्हें जरूर याद लखेजे गया कि कौन-कौन से करके जैसे कहां और अभी तो बीज में पहचानने के लिए भी आसकता है कुछ भी या पूरी लाइन दे दी इन्हें से पहचानों कैसे भी परसन आसकता है तो अब दोस्तों हम यहां से देखेंगे लिंग वचन काल वाच्ची वाले परसनों को और आपने देखा हुगा कि अभी हाली में लगातार द पूलिंग इनमें से पहचानना है इनमें से दोस्तों पूलिंग कौन सा होगा तो यह आपको पहचानना है हवा, कोयल, सिक्चा यह दोस्तों इस्तर लिंग है भागी दार आई हो जागा उस्तों हमारा पूलिंग लिंग संशिकर्थ भासा का सब्द है लिंग का साब्दी ग तो दया, वायू, पराथना इस्तिलिंग है बाकि नेत्र हो जाएगा यह हमारा पुलिंग सब्द अगला प्रशन है आपर हमारा पुलिंग सब्द इन में से फैचानना है तो घटना दोस्तों क्या है इस्तिलिंग है रीती ये भी इस्तिलिंग है छमा ये भी इस्तिलिंग है तो पुलिंग हो जाएगा हमारा कौन सा छेतर तो option बर सी हो जाएगा हमारा इसका सेवतर अगला प्रस्ण है pulling इन में से छाटना है तो चाहत, मेहनत, रंगत इस्तिलिंग है तो आहार हो जाएगा pulling अगला प्रस्ण है pulling वाचक सब्द छाटी है तो पायल, तलुवार और पलेट ये सबी कैसे हैं? इस्तिलिंग है और camera हो जाएगा हमारा pulling सब्द अगला प्रस्ण है आपर हमारा pulling सब्द इन में से दोस्तों पहचानना है pulling माया, दया, भासा दोस्तिलिंग है आभार हो जाएगा इसका pulling option में D तो इसका से उत्रों तो आभारी है ये आपर अगला प्रस्ण है आपर हमारा इन में से pulling छाटना है सेना इस्त्रिलिंग है आसा इस भी इस्त्रिलिंग है यह हो जाएगा हमारा कस्ट जो है यह पुलिंग सब्द है वीडियो के एक्जाम में आ चुका परसन अगला परसन है पुलिंग सब्द है तो दोस्तों दही लिंग की द्रिश्टी से दही क्या है तो पुलिंग है एक्जा अंब हैं अगला बरस्ट न इन्म안 पहरचानना है कि लगन है उस में आहाट कोई है मिमान सा सब्ण दोस्तों कॉन से सब्दा है तो माधूरी का सब्द है उसका अगला परसने निमिल की दिकारांत सब्दू में एक पुलिंग है, उसे चैनित कीजिए, तो यह जगा हमारा पानी, पानी कैसा है, पुलिंग सब्द है, माकि नदी, बकरी, रोटी, यह सब इस्तिलिंग है, माकि यह तेल, घी, तेल सभी हाँ पर दिया हुआ यह कौन-कौन तो बुढापा आ गया, दूस्तो, बुढापा आ गया कहते हैं, तो यह जगा पुलिंग, बाकि जैसे दुर घटना कैसा सब्द है, इस्तिलिंग है, निर्धन ता कैसा है, इस्तिलिंग है, तो यह सब भी आद रखेगा, अगला प्रसन है, आपर मारा दूस्तों, अब हम इ सर्ग है परसर्ग का मतलब तो कारकी होता है तो यह जगा से करण से द्वारा दोनु माता अपादान से सिर्फ अलगाव का है जब हाँ होता है तो यह जगा हमारा करण बाकी यहाँ पर करता ने करम को यह सब पूरा दिया हुआ है तो यह भी पहचानने के लिए आता है तो इन अगला प्रस्ण है, तो यह प्रस्ण में दोस्तों वीडियो में पुछा गया था, वह हम उससे अलग रहता है, रेखांकित सब्द के आधार पर बताईए कि यहां कौन सा कारक है, तो मुझसे हम बताना है, तो यह हो जाएगा उससे अपादान, या वह मुझसे अलग रहता है यह अलग रहती है जो भी कहें तो यहाँ पर दोस्तों यह हो जाएगा हमारा अपादान कारक होगा तो option number B होगा इस बिल्कुल 60 कुत्तर दोस्तों एक्जाम में पूछा गया था अगला प्रस्ने यहाँ पर हमारा माता पिता अपने बच्चुं के लिए यह जो के लिए है इसको यहाँ पर रेखांकित किया गया है कड़ी मेनत करते हैं तो पूछा गया कि के लिए क्या होगा तो यह संपर्दान के को लिए तो इन में से बताना संग्या होगा श्रुनाम होगा परसर्गों का बिसेशन होगा तो यह हुजाएगा हमारा option number A अधिकरण मेर पर बांकि यहाँ पर यह सब दिया हुआ है तो इन्हें जरूर्ड से रटली जएगा कौन-कौन से क्या है अगला प्रस्ण है यहाँ पर हमारा निमिल लिखित मैंसे करता कारक भहचाने करता मोहन को जाना है यह हुजाएगा हमारा करता कारक तो option number A मोहन को जाना है क्योंकि उसका वीडियो का exam है तो यह हुजाएगा हमारा option number A यह हुजाएगा इसमें करता कारक अगला प्रस्ण है किरिया परक भ्याकरण कोटी को चिन्नित कीजिए अगर दोस्तों यह exam में आता है हाना कि पुछा भी या था कनिस साइक परिक्षा 2016 में पक्च क्वचन लिंग कारक किरिया परक ब्याकरण कोटी को पहचानी है तो यह जगा हमारा कारक बागी इसे देख लेते हैं किरिया परक है क्या है किरिया परक ब्याकरण कोटी कारक है ब्याकरण की वह कोटी जिसमें किरिया नहीं तो कारक कहलाती है और कारक का साब्दी गरत होता है करने वाला अर्थात वहां की दोस्तों पूरी परिवासा दी हुए कारक की कितनी संख्या होती तो आर्ठ होती है तो इसे भी जबड़ से याद रखेगा अगला प्रस्ने आपर हमारा अगला प्रस्ने आपर हमारा कुर्सी पर मास्टर जी बैठे हैं तो कुर्सी सब्द किस कारक में तो कुर्सी दोस्तो अधिकरण मैं पर तो यह जाएगा हमारा उप्शन मर्ड़ी कुर्षी पर मैं 5 मिनिट मा आ रहा हूँ यह भी यहाँ पर उधरन दिया हुआ है ए राकेस या कुछ भी ए लड़के यहाँ आओ तो यह पूछा है की यहाँ पर दोस्तों संबोधन लगा हुआ यह हो जाएगा हमारा संबोधन कार तो यहाँ पर लगा हुआ चिन्न पांकि आ किमा कौन सा ओगा तो अपादान से कुट्टे से डरती तो अपादान से तो ऑप्सन मर ऑग दोश्तों से उद्सीं हमने देखे हिंदी के 75 महतून परसनु को माकि साम को मिलते हैं उत्राखंड के परसनु के साथ ठैंकि यू फ्रेंड ठैंकि यू सो मच अभी तक वीडियो क को लाइक नहीं किया तो लिक लाइक आपको जोड़ से करना है चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जोड़ कर लिजेगा तो थैंक्यू फ्रेंड थैंक्यू सो मच मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में